हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं ढोकला। तो व्रत के लिए ढोकला बनाएँगे, एकदम फलाहारी है ये, बहुत ही जालीदार एकदम स्पंजी ढोकला बनेगा। खाने में ये बहुत ही टेस्टी है और ये मिनटों में बनकर तैयार हो जाता है। तो अगर आप व्रत के लिए कुछ नया ट्राई करना चाहते हैं तो आप इस रेसिपी को ज़रूर से बनाएँ, ये आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हमें चाहिए सामक, इसे सोमा के चावल भी बोलते हैं। तो ये हम एक कप ले लेंगे, इसे एक बाउल में निकाल देंगे और फिर इसमें डाल देंगे एक कप पानी। तो जितने हमें चावल लेने हैं उतना ही हमें पानी लेना है। तो ये व्रत वाले चावल भी बोलते हैं इसको। अब हम इसे भिगोकर दो से तीन घंटे के लिए छोड़ देंगे। इसके अलावा हमें चाहिए साबूदाना। तो ये मैंने आधा कप साबूदाना लिया है। इसे हम मीडियम फ्लेम पर लगातार चलाते हुए अच्छे से रोस्ट कर लेंगे। थोड़ी देर के बाद आप देखेंगे इसका जो कलर है वो चेंज होने लगेगा, ये ज़्यादा वाइट हो जाएँगे और इनमें अलग सी एक खनक की आवाज़ आने लगेगी। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस तीन से चार मिनट तक हम इनको रोस्ट करेंगे और फिर हम इनको एक बाउल में निकाल लेंगे। इन्हें हल्का सा ठंडा होने देंगे। जब ये ठंडे हो जाएँगे तो इसको एक मिक्सर जार में डालकर हम इसका एक फ़ाइन पाउडर बना लेंगे। तो ये मैंने साबूदाना को पीस लिया है, इसका पाउडर बना लिया है। इसे एक तरफ रख देंगे। तो ये जो मैंने सामक को भिगो कर रखा था वो अच्छे से फूल गया है, भीग गया है। अब हम इसको एक मिक्सर जार में निकाल लेंगे। तो यहाँ पर हमें एक्स्ट्रा पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर हमने एक कप सामक में एक कप पानी ऐड किया था, तो उस पानी के साथ ही हम इसको मिक्सर जार में डाल देंगे और फिर इसको एकदम बारीक पीस लेंगे। तो ये हमारा जो सामक है वो पिसकर तैयार है। इसे हम एक बड़े से बाउल में निकाल लेंगे। तो आप यहाँ पर इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। तो इसे हमें एकदम बारीक पीस लेना है। ये जो साबूदाना का पाउडर हमने बनाया था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे और इसी के साथ इसमें डाल देंगे एक कप दही। तो यहाँ पर हमने एक कप सामक लिया था, तो हमें एक कप दही लेना है। सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, ये जो ढोकला है ना बहुत ही आसानी से बन के तैयार हो जाता है, एकदम परफेक्ट, बिल्कुल जालीदार ढोकला बनता है। नॉर्मली जो हम सूजी का ढोकला बनाते हैं ना तो वैसा ही ये ढोकला बनता है, इवन उससे ज़्यादा स्पंजी होता है और खाने में ये बहुत ही टेस्टी है। तो जब भी आपने व्रत रखा हो और आप कुछ अलग ट्राई करना चाहते हैं तो आप इसे बना सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच सेंधा नमक, इसे मिक्स कर लेंगे। तो जो साबूदाना है उसने पानी को एब्जॉर्ब कर लिया है, तो जो मिक्सचर है वो थोड़ा सा गाढ़ा हो जाएगा। तो ज़रूरत के अनुसार हम इसमें बाद में थोड़ा सा पानी और ऐड करेंगे। तो पहले सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लें ताकि इसमें बिल्कुल भी लम्प्स ना हो।
जिस मिक्सर जार में हमने सामक को पीसा था, उसमें आधा कप पानी डालकर उसको ब्लेंड कर लेंगे और फिर इसे हम इस मिक्सचर के अंदर डाल देंगे। इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो जो हमारा बैटर है, उसकी कंसिस्टेंसी का परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। इसे हमें बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखना और बहुत गाढ़ा भी नहीं रखना है। अब ये जो मिक्सचर है थोड़ा सा गाढ़ा है, हमें इसमें थोड़ा बहुत पानी और ऐड करना होगा। तो ये हमारा मिक्सचर रेडी है। आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। जो ये मिक्सचर है, ये इस तरीके से देखिए इतना गाढ़ा होना चाहिए। इसे हम बहुत ज़्यादा पतला भी नहीं रखेंगे और इसे हमें बहुत थिक भी नहीं रखना है। तो देखिए इस तरीके से फ्लोई होना चाहिए। तो बैटर हमारा तैयार हो गया है। अब आप कोई भी थाली या प्लेट ले लें। मैंने ये केक टिन लिया है। जो भी थाली या प्लेट आप लें, उसे पहले अच्छे से घी से ग्रीस कर लें। अगर आप व्रत में ऑयल खाते हैं तो आप ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। तो ऊपर तक किनारों तक हम इस पर ये ऑयल या घी लगा देंगे। साथ ही साथ आप स्टीमर भी तैयार कर लें, जिसमें आपको इसे स्टीम करना है, वो भी आप इसी टाइम पर रेडी कर लें। और अब हम बैटर में डाल देंगे दो छोटी चम्मच देसी घी। आप चाहें तो यहाँ पर ऑयल का यूज़ भी कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ऑयल या घी ऐड करने से इसके अंदर अच्छे से जाली बनकर आएगी, एकदम फ्लफ़ी होगा हमारा ढोकला। अब इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच मीठा सोडा, जो खाने वाला सोडा होता है वो ऐड किया है मैंने। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और फिर बैटर को बर्तन में डाल देंगे। जो भी थाली, प्लेट या केक टिन आपने लिया हो उसके अंदर हम इसको निकाल लेंगे। इसे हमें एकदम ऊपर तक नहीं भरना है, क्योंकि जब ये फूलेगा तो ये थोड़ा सा ऊपर आ जाता है, ये अपने साइज़ से डेढ़ गुना हो जाता है। तो इसलिए आपको बर्तन को एकदम ऊपर तक नहीं भरना है, उसे आप थोड़ा सा खाली रखें। थ्री फोर्थ पार्ट तक ही हमें उसे भरना होता है। तो ये मैंने स्टीमर तैयार कर लिया था। अब हम केक टिन को इसके अंदर रख देंगे। तो जो भी थाली प्लेट आप ले रहे हैं उसको केयरफुली आप इस स्टीमर के अंदर रख दें और फिर हम इसे ढककर 20 मिनट तक स्टीम होने देंगे। अगर आपके पास स्टीमर ना हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप कोई भी बड़ा पतीला ले सकते हैं, उसमें आप कोई भी कटोरी रख दें और उसमें पानी भरकर उसको स्टीम कर लें। फिर उसके अंदर ये थाली या प्लेट रख के आप ये ढोकला बना सकते हैं। तो 20 मिनट हो गए हैं, देखिए कितने अच्छे से फूल कर ऊपर आ गया है। बस अब हम गैस को बंद कर देंगे और इसे ठंडा होने देंगे। ठंडा होने के बाद ये किनारों को अपने आप ही छोड़ देता है। तो ये देखिए ये एकदम ठंडा हो गया है, बहुत ही सॉफ्ट है ये। चाकू से एक बार इसके किनारों को अलग कर लेंगे और फिर इसके ऊपर एक प्लेट रखकर इसको इस तरीके से टैप कर लेंगे। तो बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है।
तो ये देखिए, आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत ही स्पंजी है ये। ये देखिए कितनी अच्छी इसके अंदर जाली बनकर आई है। अब जिस भी शेप और साइज़ में आप चाहें इसको कट कर सकते हैं। इसे हम इस तरीके से चाकू से काट लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आ रही है तो आप प्लीज़ इसे ज़रूर से लाइक कर दें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपके जो लाइक्स और शेयर है वही हमारा मोटिवेशन है। अगर किसी वीडियो पर बहुत ज़्यादा लाइक्स आते हैं तो वो हमें नेक्स्ट टाइम और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ बनाने के लिए मोटिवेट करता है। अब हम इनको अलग कर लेंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छी जाली आई है इसके अंदर, बहुत ही स्पंजी और फ्लफ़ी है ये ढोकला। बहुत अच्छे से ये स्टीम हुआ है, आप देख सकते हैं जिस तरीके से जो हम बेसन का जो खमन बनता है ना हमारा, बस वैसी ही जाली इसके अंदर बनकर आई है। अब हम इस पर तड़का लगाएँगे। तो इसके लिए मैंने ये एक चम्मच देसी घी ले लिया है। इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच जीरा और दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। इसी के साथ इसमें थोड़ा सा धनिया डाल देंगे। आप चाहें तो धनिया की जगह करी पत्ता भी डाल सकते हैं और धनिया आप ऊपर से स्प्रिंकल कर सकते हैं। अब तड़के को हम ढोकले के ऊपर डाल देंगे। इसे अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे। तो ये हमारा बहुत ही टेस्टी ढोकला बनकर तैयार है। तो ये देखिए कितना परफेक्ट बना है ये। ये देखने में जितना टेस्टी है, खाने में उससे भी ज़्यादा मज़ेदार है। तो फ्रेंड्स, इस व्रत के सीज़न अगर आपने व्रत रखा है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताएँ और अगर आप ये रेसिपी बनाने वाले हैं तो आप इसे ज़रूर से ट्राई करें और अपना एक्सपीरियंस हमारे साथ शेयर करें। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.